पता नहीं मेरी रश्मि कहाँ होगी, किस हाल में होगी। माँ, पापा, हम पुलिस कंप्लेन करते हैं। निहार बेटा, रुक जाओ। बेटा, तुम्हें तो पता ही है ना कि 24 घंटे पूरे होने तक पुलिस किसी के लापता होने की कंप्लेन नहीं लेता है। शादी के दिन रश्मि के गायब होने के कारण निहार, गीतांजलि और अनुपम बहुत घबरा जाते हैं और वो उसे हर जगह ढूंढते हैं, फिर भी उन्हें वो नहीं मिलती। वही यामिनी और वनराज पीयूष के नाम पर सब कुछ कर देते हैं और पीयूष अपना नया बिजनेस शुरू करता है। कंग्रेचुलेशंस पीयूष बेटा, ऐसे ही आगे बढ़ते रहो और तरक्की करो। अच्छा बेटा, तुमने वो स्वीट्स खाए कि नहीं जब मैंने तुम्हें भेजे हैं? हाँ माँ, खा लिए हैं मैंने। अच्छा माँ, मैं अभी फोन रख रहा हूँ, मुझे एक जरूरी काम आ गया है, बाय। अरे लेकिन पीयू, पीयूष फोन कॉल कट कर देता है। पता नहीं ऐसा कौन सा काम करता है कि इसके पास दो मिनट चैन से बात करने के लिए भी समय नहीं है। हम्म। बहुत देर के बाद रश्मि निहार के लिए गिफ्ट लेकर आती है। रश्मि, कहाँ चली गई थी तुम? मैं कितना घबरा गया था। रश्मि बेटा, हमारी तो जान ही निकल गई थी सच में। Nihar, Gitanjali aunty, I am really sorry. वो एक्चुअली मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई थी, तो मैं आप लोगों को कॉल भी नहीं कर पाई और रास्ते में मुझे ट्रैफिक मिल गई। मैं ये गिफ्ट लेने गई थी निहार के लिए। How sweet. लेकिन Rashmi, please I request you, अगली बार से बाहर जाने से पहले मुझे इन्फॉर्म किया करो और अकेली कहीं मत जाना। तुम्हें पता है ना कि सब कुछ कितना डेंजरस है तुम्हारे लिए। जो हुआ सो हुआ। रश्मि बेटा, निहार चलो, वरना शादी का मुहूर्त निकल जाएगा। सारे मेहमान आ गए हैं। रश्मि और निहार दोनों की शादी हो जाती है और दोनों एक खुशहाल जीवन जीने लगते हैं। कुछ ही महीनों बाद पीयूष के भी कीर्ति नाम की एक लड़की से शादी हो जाती है और यामिनी अपनी नई बहू के आने से बहुत खुश हो जाती है। कीर्ति बहू, ये लो, ये शगुन के जेवर है। आज तुम्हारी पहली रसोई की रस्म है, इसीलिए तुम्हारे लिए ये मेरे और वनराज की तरफ से तोहफा। Thank you सासू माँ। You are most welcome बेटा। लेकिन यामिनी को इस बात की खबर नहीं होती है कि उसकी बहू तो उससे भी ज्यादा चालू और चंट है। कीर्ति यामिनी और वनराज के खिलाफ पीयूष के कान भरती है। पीयूष, ये सासू माँ और ससुर जी कब तक हमारे रास्ते का रोड़ा बनकर रहने वाले हैं? नहीं मतलब कुछ प्राइवेसी वगैरह नाम की चीज है या नहीं? लेकिन कीर्ति, अब माँ और पापा इधर नहीं रहेंगे तो किधर रहेंगे? I don't know. तुम्हारे सौतेले पिता इतने भी बुढ़े नहीं हैं जो उनसे कुछ काम धाम नहीं होगा। पीयूष, अभी तो चल जाएगा, लेकिन आगे का क्या? आगे हमारा फ्यूचर है, हमारे होने वाले बच्चों का फ्यूचर है। हमें एक एक पैसे की सेविंग करनी होगी। हम लोग हमारे पैसे इन पर खर्च नहीं कर सकते। हाँ कीर्ति, ये भी तुम बिल्कुल सही कह रही हो। अब हम क्या करें फिर? हमें सासू माँ और ससुर जी को घर से बाहर निकाल देना चाहिए। क्या? इसमें इतनी हैरत क्यों महसूस हो रही है तुम्हें? सही ही तो कह रही हूं मैं। तुम्हारे माँ पापा में अकेले जीने का अब भी दम है, और फिर कुछ जरूरत पड़ी तो हम दोनों तो है ही उनकी सेवा के लिए। क्यों, मैंने सही कहा ना? पीयूष पहले तो यामिनी और वनराज को घर से बाहर निकालने के इस फैसले के लिए रजामंदी नहीं देता, लेकिन कीर्ति की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर वो हाँ कर देता है और यामिनी और वनराज को घर के बाहर निकाल देता है। ऐसा मत करो बेटा, हम दोनों इस उम्र में कहाँ जाएंगे? हमें घर के बाहर मत निकालो। कीर्ति बहू, कुछ समझाओ ना पीयूष को। पीयूष ने जो कुछ किया है एकदम सही किया है। I am proud of you Piyush. Piyush, तू ये बहुत गलत कर रहा है। भूल मत, आज जिस घर में तू रह रहा है और जिस प्रॉपर्टी का तू घमंड कर रहा है वो मेरी और वनराज की है।
आपकी प्रॉपर्टी है नहीं, थी, अब वो मेरी है। आपको जो सोचना है सोच लो, जो कहना है कह लो, लेकिन यही सही डिसीजन है। और अब हम दोनों आपका बोझ और बर्दाश्त नहीं कर सकते माँ, चले जाओ यहाँ से। पीयूष वनराज और यामिनी के मुंह पर दरवाजा लगा देता है। जिस दिन यामिनी और वनराज घर से बेघर होते हैं, उसी दिन रश्मि का प्रमोशन होता है और वह कंपनी की सीईओ बन जाती है। फिर एक दिन रश्मि अपने क्लाइंट के साथ मीटिंग करने के लिए कार में सवार होकर उसी शहर में आती है जहां यामिनी और वनराज रहते हैं। तभी वो सड़क के फुटपाथ पर बूढ़े यामिनी और वनराज को देखती है, जो बेसहारा और बेबस होकर वहां बैठे होते हैं। फिर वो गाड़ी रोककर उनके पास चली जाती है। पापा, यामिनी जी, आप दोनों यहाँ फुटपाथ पर, लेकिन कैसे? रश्मि। वनराज और यामिनी दोनों भावुक होकर रश्मि के गले लगते हैं और उसे सब कुछ सच बता देते हैं कि कैसे पीयूष ने उन्हें घर से बाहर निकाल दिया। हमें माफ कर दो रश्मि बेटा, खास करके मुझे माफ कर दो। मैंने तुम पर बहुत अत्याचार किए हैं, तुम्हें बहुत तकलीफ दी है, इतनी तकलीफ कि तुम्हें अपने खुद के घर से ही भागना पड़ा। आज मेरे सगे बेटे ने ही मुझे घर से बाहर निकाल दिया है। मुझे मेरे कर्मों का फल मिल गया बेटा, और कुछ नहीं। मुझे भी माफ कर दो रश्मि बेटा, मैं कभी अच्छा बाप बन ही नहीं पाया। अगर मुझे पता होता कि यामिनी ने तुम्हारे साथ इतना गलत किया है तो मैं तुम पर जरा सी भी आँच नहीं आने देता, लेकिन मैं यामिनी के बहकावे में इतना बहक गया था कि मुझे कुछ समझ में ही नहीं आया और फिर तुम्हारे साथ इतना गलत किया। आप दोनों ने जो कुछ भी मेरे साथ किया है, स्पेशली आप यामिनी जी, मैं वो अगले सात जन्मों तक नहीं भूल पाऊंगी। मैं आपको माफ तो कभी नहीं कर पाऊंगी, लेकिन हाँ, मेरी स्वर्गवासी माँ ने मुझे हमेशा एक बात सिखाई है कि दुश्मनों का भी भला करना चाहिए। और फिर आप तो मेरी सौतेली माँ हो, मैं आप दोनों को किसी भी चीज की कमी महसूस नहीं होने दूंगी।
ये मेरा आपसे वादा है। चलिए, फिर रश्मि इंसानियत का फ़र्ज़ निभाते हुए अपने सौतेली माँ और पिता की देखरेख करती है और उन्हें एक अच्छे घर में रहने की जगह देती है और हर हफ़्ते वो उन्हें पैसे भी भिजवाती रहती है। रश्मि का अपने पिता और सौतेली माँ के प्रति इतना प्यार भरा व्यवहार देखकर उसके घर वाले भी बहुत खुश होते हैं।